हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा trimming ऑन द Timeline के बारे में कि कैसे हम Timeline पे trim कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। ये सबसे पहले हमारी Timeline यहाँ पे आ गई है। ये देखिए, हमने Adobe Premiere CC open कर लिया है। इसको क्या करना है, इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है हमें ये हमारी क्लिप सेट होनी चाहिए इस मोड पे। ये देखिए, ये हमारी कुछ क्लिप है, ये, ये आपकी क्लिप आ गई है, ये वाली क्लिप्स जो है आपकी, एक ये क्लिप है हमारे पास में और एक ये वाली क्लिप है। अब हमें Timeline पे इनकी ट्रिमिंग करनी है, तो हम कुछ शॉट अलग-अलग जैसे कट करते हैं। ये देखिए, यहाँ पे हम उठा के यहाँ पे ट्रिमिंग, जैसे इसको हमने यहाँ से एक शॉट ऑलरेडी हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया है, यहाँ से आई और ओ हम यहाँ पे ले लेते हैं और इसको यहाँ पे उठा के इस पर सिंपली ड्रैग कर देते हैं। ये देखिए, थोड़ा सा माइनस प्लस के थ्रू Timeline को हम जूम कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमने Timeline को थोड़ा सा जूम कर लिया है। कंट्रोल प्लस कंट्रोल माइनस के थ्रू आप Timeline की के क्लिप की हाइट भी बढ़ा सकते हैं। ये देखिए, और इसको हम ऐसे भी थोड़ा सा खींच देते हैं। अब ये आपके फ्रेम अपने आप ऑटोमेटिक शो करने लग गए हैं। इसको हम कंट्रोल माइनस कर देंगे, इस टाइप से हो जाएगा। कंट्रोल प्लस कर देंगे, इस टाइप से आपको फ्रेम दिखने लगेंगे। ये देखिए, अब एक क्लिप हमने, ये आपकी एक क्लिप आ गई यहाँ से, ये वाली क्लिप आपकी वीडियो क्लिप आ गई है। अब क्या करना है, हमने दूसरा क्लिप आपका ये लेना है यहाँ से, जैसे कि यहाँ पे हम सिंपली यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे करके फास्ट फॉरवर्ड के थ्रू भी आप कर सकते हैं इस टाइप से। ये देखिए, एक एक फ्रेम के थ्रू इस टाइप से। ये यहाँ पे भी आप डायरेक्ट जो शॉट आपको लेना है वो लगा देते हैं। और इसको उठा के सिंपली या तो आप यहाँ से ओवरले कर दीजिए, इस पॉइंट से जाके ओवरराइट कर सकते हैं। ये देखिए, एक फ्रेम आपका ऑटोमेटिक और जुड़ गया इसमें। ये देखिए, ये आ गया। कंट्रोल जेड कर लेते हैं, या चाहे आप डायरेक्ट इसको उठा के यहाँ पे सिंपली वैसे भी डाल सकते हैं।
ये देखिए, इस टाइप से भी आप डाल सकते हैं और चाहें तो आप इस साइड से भी इंसर्ट कर सकते हैं। ये देखिए हमारा फ्रेम इंसर्ट हो गया यहाँ पे। यहाँ पे आप चाहें तो कंट्रोल के के थ्रू कट भी कर सकते हैं। कंट्रोल के के थ्रू हमने कट कर दिया है, ये आ गया। अब एक क्लिप हम और लेते हैं, ये वाला क्लिप यहाँ से आप यहाँ पे कीजिए और ये इसको इतना कर दीजिए और यहाँ पे भी उठा के हम इसको लेके आ जाते हैं। इसको आप कट करना चाहे इतना फ्रेम कर सकते हैं। सी के थ्रू आप इसको कट कीजिए और यहाँ पे हटा लीजिए। ये देखिए, अब ये आपके तीन क्लिप आ गए हैं। अब हमें क्या करना है कि इसकी Trimming हमें करनी है। तो Trimming के लिए आप देखते हैं तो ये एक छोटा सा पॉइंट आता है आपका इस टाइप से। ये देखिए, ये पॉइंट आपका Trimming के लिए होता है आपका। अगर आप चाहते हैं कि ऊपर से शॉर्ट ना लेके आप यहीं पे इसका शॉर्ट बढ़ा ना चाहें तो यहाँ पे भी आप इसका शॉर्ट बढ़ा सकते हैं और वीडियो को इम्प्रूव कर सकते हैं। ये देखिए, मैं यहाँ पे थोड़ा सा इस टाइप से कर रहा हूँ, तो आप क्या देखते हैं ऊपर टॉप पे, ये देखिए कि आपका इस पॉइंट पे जाके भी, ये देखिए, ये आपकी वीडियो हमने trim कर दी है यहाँ से। अभी आपका ये शॉर्ट जैसे आपने यहाँ से लेना है, इस शॉर्ट को आप थोड़ा सा और आगे बढ़ा सकते हैं। ये देखिए यहाँ से इस टाइप से आप इस शॉर्ट को यहाँ से विदाउट वहाँ से सोर्स मॉनिटर के थ्रू आप यहाँ पे Trimming कर सकते हैं। ये देखिए, ये आपको शॉर्ट लेना है, यहाँ से आप इस टाइप से भी आप Trimming कर सकते हैं इस टाइप से। अब ये आपका शॉर्ट है, यहाँ पे आपको इस जैसे इस टाइप से लेना है, यहाँ से भी आप Trimming कर सकते हैं और यहाँ से भी आप Trimming कर सकते हैं। अब एक शॉट आपका हो गया, अब एक शॉट आप यहाँ से भी ले सकते हैं। ये देखिए, अब सपोज कीजिए आपको इतना शॉर्ट रखना है इससे आगे का, तो यहाँ से आप Trimming कर दीजिए और यहाँ से इस पॉइंट पे नोट जो आता है आपका, यहाँ से भी आप इस पॉइंट पे Trimming कर दीजिए। ये आ गया आपका। ये आपका जो गैप आता है, इस गैप को आप क्लिक करने के बाद डिलीट कर सकते हैं। ये देखिए इस टाइप से, और यहाँ से आप इसको डिलीट कर सकते हैं। इसको आप थोड़ा सा और मॉडिफाई करना चाहें तो इसको खींच सकते हैं।
तो फ्रेंड्स ये होती है आपकी Trimming जो कि हम Timeline पे करते हैं। आप यहाँ पे जाके सीधा सोर्स मॉनिटर में ना जाके, इसको हम सोर्स मॉनिटर कहते हैं, इसको सोर्स मॉनिटर में जाके आप सीधा डायरेक्ट Timeline पे भी Trimming कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आगे मैं आपको बताऊंगा कुछ और नई चीज़ें। Please keep watching my tutorial on the YouTube channel.